दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं पापड़ की एकदम चटपटी सब्जी बनाने वाले हैं। दोस्तों, ये बहुत जल्दी बनती है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा बना के। तो इसको हम बनाने के लिए चलेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक पैन ले लिया हूँ और इस पैन में मैं यहाँ पर रिफाइंड ऑयल ऐड करूँगा दो चम्मच। जब आपका ऑयल गर्म हो जाए तब हम यहाँ पर आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। तो जीरा के बाद एक तेज़पत्ता ऐड कर देंगे। इसके बाद आधा चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर दो प्याज बारीक चॉप करके ऐड करेंगे। प्याज के बाद मैं यहाँ पर दो हरी मिर्च कट करके ऐड किया हूँ और सभी चीज़ों को पहले हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो आपको ऐसे ही मिक्स करके हमें दोस्तों प्याज को और लहसुन अदरक को पेस्ट को बढ़िया तरह से पका लेना है। ये सब पकने के बाद अब हम यहाँ पर सूखे मसाले इस्तेमाल करेंगे, जैसे कि आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर करेंगे। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च एक चुटकी भर ऐड कर रहे हैं। बहुत ही बढ़िया दोस्तों मसाले का कलर आएगा। इसके बाद हम यहाँ पर एक चौथाई धनिया पाउडर ऐड करेंगे और एक चौथाई गरम मसाला ऐड करेंगे। तो अच्छी तरह से दोस्तों मिक्स कर देंगे सभी मसालों को और मसालों को हम यहाँ पर अच्छे से पकाएंगे दोस्तों पहले। तो दो मिनट तक यहाँ पर मसालों को मैं पकाया हूँ और अब हम यहाँ पर फ्लेम को एकदम स्लो कर देंगे, लो कर देंगे और यहाँ पर एक कटोरी हम यहाँ पर दही ऐड कर देंगे और दही को भी हम मसालों के साथ मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर बहुत ही अच्छे से दोस्तों दही मिक्स हो गई है मसालों के साथ। और अब जो कटोरी में थोड़ा सा दही लगा था ना, वो थोड़ा सा पानी ऐड करके ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद अब हम इसको पकाएंगे दोस्तों। तो जब तक ये ग्रेवी पकती है तब तक हम आपको पापड़ दिखा देते हैं। तो पापड़ मैं यहाँ पर तीन पापड़ लिया हूँ। ये देखिए मूंग दाल के पापड़ हैं दोस्तों, बहुत ही स्वादिष्ट दोस्तों सब्जी लगेगी मूंग दाल के पापड़ की। तो हम पापड़ को यहाँ पर तवे में सेक लेंगे। तो इस तरह के कपड़ा लीजिए या रुमाल लीजिए और इसको एकदम बढ़िया तरह से दोस्तों हमें इस तरह सेक लेना है पापड़ को। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों पापड़ के ऊपर में चित्तियाँ आने लगी हैं, बबल्स आने लगे हैं। तो इस तरह करने से हमारे पापड़ ना बहुत ही आसानी से सेक के रेडी हो जाएगा। ये देखिए, तो दूसरी तरफ हम भी इस तरह कर लेंगे। और अब आपको हम दिखा देते हैं एकदम पास में, देखिए एकदम से बढ़िया हमारा पापड़ तैयार हो गया है। तो इसी प्रकार हम दोनों पापड़ को सेक लेंगे।
तो यहाँ पर मेरे तीनों पापड़ सेक के रेडी हो गए हैं और अब हम इनको तोड़ लेंगे। ये देखिए बहुत ही इजी टूट जाते हैं ये पापड़। ये देखिए फटाफट मैंने यहाँ पर तीनों पापड़ तोड़ लिया हूँ और अब हम अपने ग्रेवी की तरफ आ जाते हैं। तो ग्रेवी बहुत ही अच्छे से दोस्तों पक गई है और अब हम यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और नमक को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। ये देखिए दोस्तों कितना बढ़िया यहाँ पर पापड़ की जो ग्रेवी ना बहुत ही अच्छे से चटाकेदार दिखने लगी है। और अब हम यहाँ पर हरा धनिया पत्ती ऐड कर देंगे और पत्ती ऐड करने के बाद अब हम यहाँ पर पापड़ ऐड कर देंगे दोस्तों, जो हम तोड़ के रखे थे। तो पापड़ को हम ऐड कर देंगे और ऐड करने के बाद अच्छी तरह से दोस्तों मिक्स करना है। ये देखिए तो बढ़िया तरह से दोस्तों मिक्स हो गया है और हमारी यहाँ पर papad ki sabji तैयार हो गई है। बहुत ही स्वादिष्ट दोस्तों बनी हुई है, एकदम चटपटी सब्जी। तो आपको मैं दिखा दूँ, ये देखिए दोस्तों कितना बढ़िया यहाँ पर जो कलर है ना सब्जी का ना, बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। तो ज़रूर आप इसे ट्राई कीजिएगा एक बार, आप इसे चावल के साथ खाएंगे ना तो बहुत ही बढ़िया दोस्तों लगेगा। तो I hope आपको ये papad ki sabji का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आएगा ना तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसा वीडियो लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।